Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को पता है नीट 24 का एग्जाम डेट डिक्लेयर हो चुका है और वो फिफ्थ ऑफ मई 24 रखा गया है। अभी आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि इसके application form कब तक स्टार्ट होंगे, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहेगी और एप्लीकेशन फिल करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स क्या हमें अभी बनवाने की जरूरत है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसके ऑनलाइन application form कब तक स्टार्ट होंगे। तो एनटीए का जो पिछला ट्रेंड देखा गया है उसके अकॉर्डिंग एनटीए एग्जाम डेट से दो या तीन महीने पहले application form स्टार्ट करता है। अगर पिछली बार का देखें तो एक महीने पहले मार्च में के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हुए थे। तो पिछली बार जो counseling थी वो लेट हुई थी, यानी कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक counseling चली थी। अब की बार थर्टी सितंबर तक counseling कंप्लीट हो गई थी, जिसको एक्सटेंड करके फिफ्टीन नवंबर किया गया था। लेकिन एग्जाम डेट का जो शेड्यूल है एनटीए द्वारा पहले ही रिलीज कर दिया गया था। तो इन सबको देखते हुए जो application form है वो application form की हम डेट मान रहे हैं कि ये जनवरी लास्ट वीक, जनवरी लास्ट वीक या फिर फरवरी फर्स्ट वीक में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। फरवरी फर्स्ट वीक में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। ये कंफर्म तो नहीं है, लेकिन एनटीए के पिछले ट्रेंड को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि जनवरी लास्ट वीक और फरवरी फर्स्ट वीक में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है application form की। तो जैसे ही ये application form स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और आपने समय से अपना application form फिल कर देना है। अभी आपके पास में फिफ्थ मंथ का समय है और इसी समय में आपने तैयारी करके नीट क्लियर करना है इस बार। तो अब बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी के बारे में। तो देखो, जो नीट 24 के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो चेंज किया है NMC ने इस बार, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि जो अदर medical कॉलेजेस हैं उसके अलावा एम्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिफरेंट है, तो वो क्या है, एम्स का एलिजिबिलिटी क्या है और बाकी medical कॉलेजेस का एलिजिबिलिटी क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अदर medical कॉलेजेस की, यानी कि एम्स के अलावा। तो एम्स के अलावा एलिजिबिलिटी रखा गया है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट और इंग्लिश में इंडिविजुअली पास होना चाहिए, यानी कि इन तीनों, इन चारों सब्जेक्ट्स में अलग अलग पास होना चाहिए। अब अदर medical college के लिए जिन कैंडिडेट्स के पास में बायोलॉजी के अलावा बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट भी हो सकता है, लेकिन एम्स में बायोलॉजी असेंशियल है इसमें। तो ये यहाँ पर एक थोड़ा सा डिफरेंट है अदर medical कॉलेजेस के लिए। तो इंडिविजुअली पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट में। अब इसमें यूआर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं, यूआर मतलब अनरिजर्व्ड कैंडिडेट जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए 50 परसेंट मार्क्स तो ये तीन सब्जेक्ट में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर बायोलॉजी की जगह बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट भी हो सकता है। इनमें टेकन टुगेदर का मतलब है कि इन तीनों का टोटल 50 परसेंट होना चाहिए, तीनों का टोटल 50 परसेंट होना चाहिए। मान लो किसी कैंडिडेट के फिजिक्स में 48 मार्क्स हैं, केमिस्ट्री में उसके 52 मार्क्स हैं, बायोलॉजी में इसके 53 मार्क्स हैं, तो ये कैंडिडेट एलिजिबल है क्योंकि इसकी 51 परसेंट बन रही है, 51 52 परसेंट बन रही है, तो ये कैंडिडेट एलिजिबल है। ये जरूरी नहीं है कि 48 की जगह फिजिक्स में भी 50 चाहिए, इंडिविजुअली नहीं चाहिए, इसमें एग्रीगेट चाहिए, टेकन टुगेदर चाहिए, यानी कि एग्रीगेट तीनों का टोटल 50 परसेंट होना चाहिए यूआर ईडब्ल्यूएस के। लेकिन जो S C S T candidates हैं, S C S T OBC NCL, NCL का मतलब नॉन क्रिमिनल, जिनकी इनकम 8 लाख से कम है और जिनकी 8 लाख से ज्यादा है, जिनका एनसीएल का ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं बनता है, उनके लिए तो कंडीशन 50 परसेंट ही है। और जो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स हैं, विकलांग हैं, उनके लिए 40 परसेंट मार्क्स चाहिए इन सभी कैटेगरी के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में टोटल एग्रीगेट मार्क्स, यानी तीनों का टोटल। अब बात करें हम एज लिमिट की, तो इसमें नीट में कोई अपर एज लिमिट नहीं है। मिनिमम एज 17 इयर्स 31 दिसंबर 24 को कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो ये जो एज लिमिट है, ये एज लिमिट एम्स के लिए भी सेम है और अदर medical college के लिए भी सेम है, यानी कि जो इंडिया में mbbs bds में admission लेना चाहते हैं उनके लिए एज लिमिट सभी के लिए समान है। यहाँ हम एएफएमसी की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात नहीं कर रहे, एएफएमसी का मैं यहाँ पर सेपरेट वीडियो बना दूंगा और एएफएमसी के अलावा बाकी एम्स और medical कॉलेजेस की बात कर रहे हैं हम। जिपमर का अदर medical college के इक्वल ही है, यानी कि जिपमर का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सेम यही रखा गया है जिपमर के लिए। अब इसमें जो NMC ने चेंज किया है इस बार, वो चेंज ये किया है कि जो बायोलॉजी सब्जेक्ट है वो एडिशनल बायोलॉजी के कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, यानी कि किसी के ट्वेल्थ में मैथ भी थी, बायो भी थी, तो अगर एडिशनल बायोलॉजी है तो एडिशनल बायोलॉजी वाले कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले के अकॉर्डिंग private कैंडिडेट और जो एनआईओएस के कैंडिडेट्स हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं और वही फैसला अभी तक है, लेकिन NMC ने एडिशनल बायोलॉजी कैंडिडेट्स के लिए दे दिया है यहाँ क्लियर। और इसका भी ये एक तरह से जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन आएगा उसमें क्लियर ही होगा कि private कैंडिडेट और जो एनआईएस कैंडिडेट हैं उनके लिए भी एलिजिबिलिटी इसमें रहेगी ये। तो ये था इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में। अब हम देख लेते हैं एम्स की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो ये तो था अदर medical college की एलिजिबिलिटी के बारे में। अब हम बात करेंगे एम्स की एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ पर। तो एम्स के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है वो एलिजिबिलिटी रखा गया है कि इन चार सब्जेक्ट में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, यहाँ बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट नहीं है। इन चार सब्जेक्ट में जो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैंडिडेट्स हैं, जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, उनको 60% मार्क्स चाहिए एग्रीगेट। इन चार सब्जेक्ट में एग्रीगेट मार्क्स 60% चाहिए। एग्रीगेट का वही है कि इनका टोटल, जैसे मान लो किसी कैंडिडेट्स के फिजिक्स में 58 मार्क्स हैं, किसी कैंडिडेट के फिजिक्स में 58 मार्क्स हैं, केमिस्ट्री में अगर हम देखें तो उसके 63 मार्क्स हैं, इसके बाद में बायोलॉजी अगर हम देखें तो उसके 74 मार्क्स हैं, और इसमें अगर इंग्लिश देखें हम तो इंग्लिश में 60 मार्क्स हैं, और ये कैंडिडेट्स जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स है तो ये इसके लिए एलिजिबल है, ये इसके लिए एलिजिबल है। ये जरूरी नहीं है कि फिजिक्स में उसके 58 मार्क्स हैं तो फिजिक्स में 58 मार्क्स की जगह 68 होना, 60 होना चाहिए, ये नहीं है, क्योंकि इन सबका टोटल ही 60% मार्क्स होना चाहिए। ये एलिजिबिलिटी है एम्स के लिए, जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। एससी एसटी की बात करें तो 50% मार्क्स होना चाहिए एग्रीगेट, और जो विकलांग कैंडिडेट हैं उसके लिए 45 होना चाहिए। तो ये एम्स के लिए है इसमें। अब एम्स के लिए जो एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन है वो चाहिए इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट में पास होना चाहिए। यहाँ बायो, बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट नहीं है। अदर medical college में जिन कैंडिडेट्स के लिए बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट था वो भी ले सकते थे, लेकिन यहाँ पर बायोलॉजी नेसेसरी है, यानी कि इन चार सब्जेक्ट में कैंडिडेट को पास होना चाहिए और पास के साथ साथ ये कंडीशन भी होनी चाहिए, इतनी मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है, जो मार्क्स है वो इतनी चाहिए इसमें।
इसके अलावा एज का मैंने आपको बता ही दिया है इसमें। एज की जो है सभी medical कॉलेजेस में एफएमसी को छोड़ के वो सेवनटीन ईयर्स होनी चाहिए। अब हम बात करेंगे आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। application form फिल करते समय कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। तो इसमें देखो कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड भी करने होते हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स डाटा फिलिंग के लिए आपको रिक्वायरमेंट भी है। जैसे आप application form फिल करेंगे तो उसमें टेंथ की मार्कशीट चाहिए, डाटा देख के फिल करेंगे। इलेवेंथ की मार्कशीट भी चाहिए, उसमें इलेवेंथ की अगर किसी कैंडिडेट के पास मार्कशीट नहीं है तो वो वहाँ पर एनए का ऑप्शन फिल कर सकता है। ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए डाटा फिल करने के लिए, आधार कार्ड होना चाहिए, एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए। ये मोबाइल नंबर आपको admission तक काम आएगा जब तक आप admission लोगे medical college में। counseling में भी यही मोबाइल नंबर काम आएगा। अगर आपका ये मोबाइल नंबर नहीं है तो उसके बाद ये एक्टिव नहीं है तो counseling में आप counseling नहीं करवा पाएँगे। एक्टिव ईमेल आईडी आपको देना है। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये फॉर्म फिलिंग के लिए ये आपको चाहिए। अब अपलोड कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स करने हैं, तो इसमें पासपोर्ट साइज का आपको एक फोटोग्राफ अपलोड करना है। जब एनटीए का इंफॉर्मेशन ब्रोचर रिलीज होगा उसमें एक निश्चित डेट दी जाएगी, यानी कि 1 जनवरी 2024 के बाद आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, इस प्रकार की डेट दी जाएगी। तो उसके बाद का आपको फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना है। फोटोग्राफ का बैकग्राउंड व्हाइट बैकग्राउंड होगा और इस पे डेट टेकन यानी फोटो किस डेट को आप ले रहे हैं उसका यहाँ पर डेट मेंशन होगा फोटो के ऊपर। तो ये होगा पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ एक। इसके अलावा एक पोस्ट कार्ड साइज का जो बड़ा फोटो होता है वो भी यहाँ आपको अपलोड करना है और वो एग्जाम के टाइम में भी जरूरत होती है उसकी, कभी-कभी जरूरत होती है कभी नहीं होती है, लेकिन अभी ये दो सालों से देखा गया है कि ये पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ भी लगता है इसमें एडमिट कार्ड के ऊपर। इसके अलावा लेफ्ट एंड राइट हैंड के फिंगर और थंब इंप्रेशन लगेगा आपका, दोनों हाथों के अंगुली और अंगूठे का निशान एक व्हाइट पेज पर स्कैन करके फिर उसके बाद अपलोड किया जाएगा। उसके बाद सिग्नेचर अपलोड होंगे। कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर कोई ईडब्ल्यूएस का है या फिर एससी एसटी कैटेगरी का है तो उनके कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ अपलोड होते हैं। अगर किसी कैंडिडेट के पास यहाँ कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है, अभी तक नहीं बना है उसका, तो उसको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। उसमें एक डिक्लेरेशन का फॉर्मेट दिया हुआ होता है application form में और उसमें ये लिखा होता है कि मेरे पास ये सर्टिफिकेट अभी अवेलेबल नहीं है, admission के टाइम में ये मैं सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर दूंगा। तो इस प्रकार का आप एक डिक्लेरेशन भी दे सकते हैं। तो ये आप इसके लिए परेशान ना हो। अगर आपके पास में कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है तो ये बाद में भी लग सकता है, आप अपनी तैयारी जारी रखें। इसके बाद में टेंथ की मार्कशीट आप अपलोड कर सकते हैं या सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं। यहाँ एड्रेस प्रूफ के लिए आपको कोई भी एड्रेस प्रूफ एक अपलोड करना है जिसमें परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस दोनों हो तो वो आपको यहाँ पर एक एड्रेस प्रूफ भी अपलोड करना है। तो ये डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायर्ड होगी आपको application form फिल करते समय। तो फोटो और जो पासपोर्ट साइज का फोटो है, पोस्ट कार्ड साइज का फोटो है, एक बार इंफॉर्मेशन ब्रोचर जब रिलीज हो जाएगा उसके बाद में आप ये फोटो बनवा लेना, क्योंकि उसमें एक डेट निश्चित होगी कि इस डेट के बाद आपको फोटो बनवानी है। ये इसके बाद में आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट भी बाद में डिक्लेरेशन आप दे सकते हैं। टेंथ की सभी के पास में सर्टिफिकेट होती है, मार्कशीट होती है, एड्रेस प्रूफ होता ही है। तो डॉक्यूमेंट्स के लिए आपको ज्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जब ये application form रिलीज होंगे हम आपको बता देंगे, उस समय आप ये डॉक्यूमेंट्स तैयार करवा सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स तैयार कर सकते हैं। आप अपनी तैयारी कीजिए। अभी अभी application form के बारे में आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये application form अभी इसमें समय लगेगा, यानी कि अभी कम से कम दो महीने बाद ही application form रिलीज होंगे। और ये जब दो महीने बाद रिलीज होंगे तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे कैसे कैसे आपको application form फिल करना है, किस प्रकार से आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, हम आपको सारी इसमें इंफॉर्मेशन दे देंगे। तो ये जानकारी थी NEET 24 के application form के बारे में। बाकी जैसे जैसे इंफॉर्मेशन मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।